हाय फ्रेंड्स, मैं आज आप लोगों को समझाऊंगा Air Cooling System. ये है एक इंजन कूलिंग सिस्टम का पार्ट, ठीक है। अच्छा, पहले बोल दूं कि आप लोगों को तो आ, पता ही होगा कि ड्यूरिंग कंबशन इंजन बहुत हीट होता है। अगर बहुत ज़्यादा हीट हो गया, उसको कंट्रोल नहीं किया गया तो इंजन काम करना बंद कर देगा, बहुत दिक्कत आएगा, ठीक है। तो उसको कूल करने के लिए कुछ प्रोसेस है, जैसे कि एक है Air Cooling System और एक है वाटर कूलिंग सिस्टम, ठीक है। मैं इस वीडियो में Air Cooling System के बारे में बताऊंगा आप लोगों को। तो Air Cooling System कैसे होता है, ठीक है। आप लोग <clears throat> यहाँ पे देख पा रहे हैं कि मैंने इंजन सिलेंडर के बाहर कुछ डिज़ाइन यहाँ पे ड्रॉ किए हैं। ये है फिन्स, ठीक है। ये Air Cooling System के लिए स्पेशली डिज़ाइन किया गया है ताकि इसके सरफेस जितना बड़ा होगा उतना एयर कॉन्टेक्ट में आएगा। जितना ज़्यादा एयर कॉन्टेक्ट में आएगा उतना जल्दी, उतना अच्छे से इंजन ठंडा होगा, <clears throat> ठीक है। यहाँ पे देखिए एक स्पेशल डिज़ाइन बनाया गया है, काटा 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 जैसा, ठीक है। यहाँ पे एक्चुअली आप लोग बाइक पे देखे होंगे, ये जो गैप्स वगैरह है यहाँ एक्चुअली गली जैसा होता है, नैरो गली, ठीक है। वहाँ से हवा गुजरता है, ठीक है। तो गुजरने के टाइम में इसको ठंडा करते हुए जाता है, ठीक है। अगर आप लोगों के मन में एक क्वेश्चन आ सकता है कि ये ऐसा डिज़ाइन हो के फुल सॉलिड क्यों नहीं हुआ। देखिए यहाँ पे मैंने डॉटेड लाइन दिया हुआ है, ठीक है। ये अगर इतना तक सॉलिड होता तो क्या होता, सॉलिड होने से क्या होता, ये बहुत भारी हो जाता इंजन, ठीक है। और सरफेस एरिया बढ़ता नहीं, घटता। ऐसा डिज़ाइन करके सरफेस एरिया को बढ़ाया गया है, ठीक है। जितना सरफेस एरिया बढ़ाया गया है उतना ज़्यादा एयर कॉन्टैक्ट्स में आया है। जितना ज़्यादा एयर कॉन्टैक्ट्स में आएगा इंजन उतना ज़्यादा जल्दी ठंडा होगा, उतना अच्छे से ठंडा होगा। देखिए <clears throat> ये जितना भी गली वगैरह है यहाँ से एयर गुजरता है, ठीक है। ऐसे करके एयर कूलिंग से इंजन ठंडा होता है। ये बाइक्स पे तो आप लोग तो देखे ही होंगे, ठीक है। तो मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में वाटर कूलिंग के बारे में बताऊंगा। मेरा और भी अपकमिंग वीडियो पाने के लिए आप लोग मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.
हाय फ्रेंड्स, मैं आज आप लोगों को समझाऊंगा Air Cooling System. ये है एक इंजन कूलिंग सिस्टम का पार्ट, ठीक है। अच्छा, पहले बोल दूं कि आप लोगों को तो आ, पता ही होगा कि ड्यूरिंग कंबशन इंजन बहुत हीट होता है। अगर बहुत ज़्यादा हीट हो गया, उसको कंट्रोल नहीं किया गया तो इंजन काम करना बंद कर देगा, बहुत दिक्कत आएगा, ठीक है। तो उसको कूल करने के लिए कुछ प्रोसेस है, जैसे कि एक है Air Cooling System और एक है वाटर कूलिंग सिस्टम, ठीक है। मैं इस वीडियो में Air Cooling System के बारे में बताऊंगा आप लोगों को। तो Air Cooling System कैसे होता है, ठीक है। आप लोग <clears throat> यहाँ पे देख पा रहे हैं कि मैंने इंजन सिलेंडर के बाहर कुछ डिज़ाइन यहाँ पे ड्रॉ किए हैं। ये है फिन्स, ठीक है। ये Air Cooling System के लिए स्पेशली डिज़ाइन किया गया है ताकि इसके सरफेस जितना बड़ा होगा उतना एयर कॉन्टेक्ट में आएगा। जितना ज़्यादा एयर कॉन्टेक्ट में आएगा उतना जल्दी, उतना अच्छे से इंजन ठंडा होगा, <clears throat> ठीक है। यहाँ पे देखिए एक स्पेशल डिज़ाइन बनाया गया है, काटा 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 जैसा, ठीक है। यहाँ पे एक्चुअली आप लोग बाइक पे देखे होंगे, ये जो गैप्स वगैरह है यहाँ एक्चुअली गली जैसा होता है, नैरो गली, ठीक है। वहाँ से हवा गुजरता है, ठीक है। तो गुजरने के टाइम में इसको ठंडा करते हुए जाता है, ठीक है। अगर आप लोगों के मन में एक क्वेश्चन आ सकता है कि ये ऐसा डिज़ाइन हो के फुल सॉलिड क्यों नहीं हुआ। देखिए यहाँ पे मैंने डॉटेड लाइन दिया हुआ है, ठीक है। ये अगर इतना तक सॉलिड होता तो क्या होता, सॉलिड होने से क्या होता, ये बहुत भारी हो जाता इंजन, ठीक है। और सरफेस एरिया बढ़ता नहीं, घटता। ऐसा डिज़ाइन करके सरफेस एरिया को बढ़ाया गया है, ठीक है। जितना सरफेस एरिया बढ़ाया गया है उतना ज़्यादा एयर कॉन्टैक्ट्स में आया है। जितना ज़्यादा एयर कॉन्टैक्ट्स में आएगा इंजन उतना ज़्यादा जल्दी ठंडा होगा, उतना अच्छे से ठंडा होगा। देखिए <clears throat> ये जितना भी गली वगैरह है यहाँ से एयर गुजरता है, ठीक है। ऐसे करके एयर कूलिंग से इंजन ठंडा होता है। ये बाइक्स पे तो आप लोग तो देखे ही होंगे, ठीक है। तो मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में वाटर कूलिंग के बारे में बताऊंगा। मेरा और भी अपकमिंग वीडियो पाने के लिए आप लोग मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.